हेलो गाइस, कैसे हो? तो दोस्तों कंपनी के लिए दोस्तों यूएई गवर्नमेंट ने पहले भी वार्निंग दी थी और फिर से वार्निंग दी है। प्रॉपर एक्सप्लेन करने वाला हूँ, दो तीन मिनट का वीडियो है, लास्ट तक देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और चैनल पर अगर आप नए हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे ज़रूर सेलेक्ट करना इस तरह का कंटेंट के लिए। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ, बताता हूँ अपडेट के बारे में। तो दोस्तों अपडेट यही है दोस्तों, आपको पता है कि अभी गर्मी का सीज़न स्टार्ट हो गया, फिर से गर्मी दोस्तों स्टार्ट हो गया यहाँ पे। पहले तो मार्च से ही, अप्रैल से ही स्टार्ट हो जाता था दोस्तों ज़्यादा गर्मी, बट जैसे जैसे अभी यहाँ पे आगे बढ़ रहा है ये कंट्री, मतलब दो साल चार साल पहले जितना गर्मी होता था दोस्तों, अब गर्मी धीरे धीरे कम हो रहा है। क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, आपने देखा होगा, जो लोग पुराने यहाँ पे रहते हैं उनको पता है कि पहले हर जगह पे रेती रेती था, खाली बालू का आपको रेती रेती नज़र आ रहा है। बट दोस्तों ये कंट्री पेड़ पौधे लगाने पर ज़्यादा कोशिश किया है, बहुत ज़्यादा पेड़ पौधा लगाया है। इसका नतीजा दोस्तों मिलना स्टार्ट हो गया और मौसम अभी फ़िलहाल सही होते जा रहा है। इसलिए आने वाले पाँच साल दस साल बाद दोस्तों यहाँ पे मौसम एकदम नॉर्मली अच्छा हो जाएगा, ये गवर्नमेंट का प्लान भी है। तो इसी से रिलेटेड दोस्तों वर्करों के लिए एक अपडेट जारी करके बताया है कि अभी दो जो गर्मी के दिनों में दोस्तों सारे कंपनी को वार्निंग दिया और बताया है कि वर्करों को दोस्तों साइड पर रेस्ट करने का जगह में एसी लाजिम होना चाहिए, ठंडा पानी लाजिम होना चाहिए। अगर ये तीन घंटा जो दो महीने एक महीने बाद दोस्तों तीन घंटा का रेस्ट होता है, ब्रेक होता है बीच में, तो उसके लिए दोस्तों वो लोगों को सोने का, रेस्ट करने का प्रॉपर सुविधा होने चाहिए। बहुत सारे साइड पर दोस्तों अबू धाबी के अंदर चेकिंग करना स्टार्ट की है गवर्नमेंट गवर्नमेंट के लोग कि अगर वर्करों को ये सब सहूलत नहीं देती है कंपनी तो कंपनी के ऊपर बड़ा फ़ाइन आ सकता है, बड़ा एक्शन लिया जा सकता है। क्योंकि जिस जगह पे वर्कर रहता है वहाँ पे ठंडा पानी, रेस्ट रूम, बड़ा रेस्ट रूम होना चाहिए, उसमें एसी लगा होना चाहिए और बीच बीच में दोस्तों वर्करों को आराम भी देना है। तो ये कुछ अच्छा जानकारी था, बट दोस्तों रियलिटी कुछ अलग भी है। मैं बहुत सारा साइडों में जाता भी हूँ, बट कंपनी लोग सुनते कहाँ हैं। यहाँ पे 80 परसेंट कंपनियाँ जो अपने मनमानी करती है, वर्करों को एक ही कैंप में रखती है रेस्ट करने के लिए, उसमें बहुत सारा आदमी लोग रहता है, रेस्ट करने का जगह नहीं होता है। तो I hope, उम्मीद करता हूँ गवर्नमेंट और भी बड़ा एक्शन ले और जगह जगह में जाकर चेक करे ताकि कंपनी कुछ लोग सुधार करे। लेकिन जैसा मैं बताया, कंपनी पर कड़ा एक्शन लेगा तभी आपकी कंपनी क्या सहूलत देती है कि नहीं साइडों पर दोस्तों, ये सब जो भी मैं बताया नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो ये कुछ जानकारी था, ये कुछ अपडेट था, मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। मिलता हूँ नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। जब तक जय हिंद।